केतन की आवाज़ सुनकर पल्लवी उसके पास आती है। हेलो सर, आप यहाँ?
एक्चुअली मेरी पास में एक मीटिंग थी तो इसी वजह से। सड़क पर तुम दिख गई तो रुक गया।
ओह, पल्लवी बार बार अपनी घड़ी देख रही थी। ये बात केतन नोटिस कर लेता है।
शायद तुम्हें लेट हो रहा है।
वो आज क्लास में मुझे टेस्ट लेना है जाकर, तो बस इसी वजह से।
ओके नो प्रॉब्लम, तुम जाओ।
Bye sir.
बाय।
पल्लवी वहां से इंस्टीट्यूट चली जाती है और केतन उसे जाते हुए देखता है। दूसरी तरफ ऑफिस में अनुपम केतन के केबिन में आता है। केतन को वहां ना देखकर वो बाहर आकर मैनेजर से केतन के बारे में पूछता है।
मिस्टर माथुर, आपको पता है कि केतन कहाँ गया है? नहीं सर, केतन सर मुझे बताकर नहीं गए।
तभी वह एम्प्लॉय जो हर रोज केतन को उसी वक्त ऑफिस से बाहर जाता देखता था, वह अनुपम की तरफ देखने लगता है। अनुपम की नजरें भी उससे मिलती हैं।
क्या बात है, तुम कुछ कहना चाहते हो? आ, कुछ नहीं सर, वो केतन सर रोज शाम को चार बजे कहीं जाते हैं। अच्छा ठीक है।
अनुपम अपने केबिन में चले गए। पल्लवी अपनी क्लासेस खत्म करके इंस्टीट्यूट से बाहर निकल रही थी कि तभी उसकी नजर अपनी कार के पास खड़े केतन पर पड़ती है। पल्लवी को थोड़ा अजीब लगता है। वह जानबूझकर उसे देखकर भी अनदेखा करके जाने लगती है। तभी केतन उसे आवाज देता है।
पल्लवी!
उसकी आवाज सुनकर पल्लवी रुक जाती है और पलटकर केतन की तरफ नहीं देखती। केतन तेज कदमों से उसकी तरफ आता है।
अरे पल्लवी, क्लास हो गई तुम्हारी? चलो मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर देता हूँ।
केतन अपनी कार की तरफ बढ़ने लगता है कि तभी पल्लवी बोलती है, नो थैंक यू, मैं चली जाऊंगी।
अरे खुद क्यों जाओगी, मैं छोड़ देता हूँ ना।
मैंने कहा ना, मैं चली जाऊंगी। इस वक्त उसके लहजे में हल्का सा रूखापन था।
आ, हाँ, मीटिंग बस अभी अभी ही खत्म हुई है।
ओके, मैं चलती हूँ। पल्लवी वहां से जाने लगती है कि तभी केतन उसे रोकता है।
पल्लवी एक मिनट, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
कहिए। केतन कुछ देर चुप खड़ा रहकर पल्लवी को देखता रहता है। उसे इस तरह से करता देख पल्लवी कहती है, आपको कुछ बात करनी थी शायद। केतन एक गहरी सांस भरते हुए कहता है,
मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और अपनी आगे की जिंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ।
केतन के मुंह से ऐसी बात सुनकर एक पल के लिए पल्लवी को कुछ समझ नहीं आता। कुछ पल सोचकर वह कहती है, आपको पता भी है आप क्या बोल रही हैं? बस एक बार की एक प्रोफेशनल मीटिंग से आपने ये डिसाइड कर लिया कि आप मेरे साथ पूरी जिंदगी बिताना चाहते हैं। आप जानते ही क्या है मेरे बारे में?
तुम्हारे घर में तुम्हारे पिता और दो छोटे भाई बहन हैं। तुम्हारे पिता की तबीयत ठीक नहीं रहती, वो हार्ट पेशेंट है। तुम्हारे भाई बहन कॉलेज जाते हैं, तुम किराए के घर में रहती हो। सुबह बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती हो, दिन में कॉलेज और शाम को इंस्टीट्यूट में क्लासेस लेती हो।
केतन ने एक सांस में पल्लवी का रूटीन बता दिया था। पल्लवी कुछ पल वैसे ही देखती रही और बोली, और?
और?
पल्लवी एक व्यंग भरी मुस्कान के साथ बोली, ये तो आपने मुझे मेरी डेली रूटीन बता दी, इसमें ऐसा कुछ नहीं था। आपके हिसाब से ये मैं हूँ?
मतलब?
किसी पर नज़र रखकर उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी जान लेना कोई बड़ी बात नहीं है मिस्टर केतन। ज़रूरी है एक इंसान को जानना, उसकी भावनाओं को समझना, और हम तो एक दूसरे को जानते तक नहीं, तो आपका इस तरह की बात मेरे लिए सोचना मुझे तो समझ नहीं आया।
मैंने अपने मन की बात तुमसे कह दी। मैंने आज तक कभी ना नहीं सुनी है। मैं चाहता हूं कि तुम इस बारे में सोचो। मैं तुम्हें हर खुशी दूंगा, तुम्हारे पूरे परिवार की जिम्मेदारी उठाऊंगा, तुम्हारे पिता का इलाज, भाई बहन की अच्छे से अच्छे कॉलेज में पढ़ाई, ये सब मेरी जिम्मेदारी होगी।
तो आप मुझसे मेरे घर की परिस्थितियों को ढाल बनाकर शादी करना चाहते हैं। अगर ऐसा है ना तो मैं वो नहीं हूँ कि अपने परिवार का ध्यान न रख सकूं और उनके भरण पोषण के लिए किसी अमीर ज़ादे को खुद को बेच दूं। और हाँ, आपने आज तक ना नहीं सुनी तो आज सुन लीजिए, मेरा जवाब है ना, मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं है। पल्लवी की बात सुनकर केतन हैरान था। जिंदगी में पहली बार किसी ने उसे ना कहा था, वो भी उस इंसान ने जिसे उसने अपना दिल दिया था। पल्लवी अपनी बात कहकर वहां से चली जाती है। केतन बस उसे जाते हुए देखता रह जाता है। थोड़ी देर में पल्लवी अपने घर पहुंचती है। आज से हुई बात से उसका मूड खराब था। वह चुपचाप घर के सोफे पर आकर बैठ जाती है। तभी वहां अमन भी आ जाता है। आयशा वाली बात से उसका भी मूड ऑफ था।
ये पैसे वाले खुद को समझते क्या हैं? इन्हें लगता है कि रुपयों से किसी को भी खरीद सकते हैं या अपने इशारों पर नचा सकते हैं।
पल्लवी केतन की बात में सोचते हुए बोलती है, सही कह रहे हो। इन्हें लगता है कि ये हर किसी की जिंदगी उनकी पसंद नापसंद का फैसला कर सकती हैं। ये हर किसी की जिंदगी के भाग्य विधाता बनना चाहते हैं। हमेशा शांत और मुस्कुराती रहने वाली पल्लवी को आज पहली बार अमन ने इस तरह से बात करते देखा था।
क्या बात है दीदी, आप कुछ परेशान लग रही हो?
कुछ भी तो नहीं, पर तुम्हें क्या हुआ है? तुम्हारा मूड इतना उखड़ा उखड़ा क्यों है? अमन पल्लवी को आयशा के बारे में बताता है। इस तरह के लोगों से जितना हो सके उतना दूर रहो और डरने की जरूरत नहीं है। और हाँ, अगर दोबारा ऐसा कुछ हो जो तुमसे ना संभले तो मुझे बताना, कभी हिचकिचाना मत। अमन हाँ में सिर हिलाता है और चला जाता है। पल्लवी मन में सोचती है कि जो कुछ भी हुआ उसे भूलकर दोबारा से अपनी जिंदगी में वापस आए। वो किचन में चली जाती है और खाने की तैयारी करने लगती है। दूसरी तरफ केतन पल्लवी की ना बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। उसने कभी नहीं सोचा था कि कोई उसे मना भी कर सकता है। वह गुस्से में अपने कमरे में आता है और टेबल पर रखा पानी का ग्लास उठाता है। उसके कानों में पल्लवी के कहे शब्द गूंज रहे थे। गुस्से में वह अपनी मुट्ठी बंद करता है और हाथ में पकड़ा पानी का ग्लास दबाव से टूट जाता है। ग्लास टूटने से कांच उसके हाथ में घुस जाता है, जिस कारण उसके हाथ से खून ही खून बहने लगता है। पर ना सुनने के गुस्से के आगे केतन को चोट के दर्द का एहसास नहीं था। तभी सरिता उसके कमरे में आती है और खून बहता देखकर घबरा जाती है और भागकर केतन के पास आती है। केतन, ये चोट कैसे लगी तुम्हारे? देखो कितना खून बह रहा है। केतन उनकी बात का कोई जवाब नहीं देता। सरिता ड्राइवर से फर्स्ट एड किट लाकर उसके हाथ में बैंडेज करती है। बहुत दर्द हो रहा है,
उस दर्द के आगे कुछ भी नहीं जो दिल में हो रहा है।
किसकी इतनी हिम्मत हुई जिसने मेरे बेटे को दुख पहुंचाया? मैं उसे नहीं छोड़ूंगी। और एक बात तुम भी याद रखो, तुम राय ज्यादा खानदान के वंशज हो। तुम जो चाहे वो कर सकते हो। ये पूरी दुनिया तुम्हारे सामने झुक सकती है, इसलिए खुद को तकलीफ कभी मत देना। केतन सरिता की सारी बातें चुपचाप सुन रहा था। तभी सरिता का फोन बजता है और वो वहां से चली जाती है। उसके जाते ही केतन कहता है,
मुझे सारी दुनिया को नहीं, बस उसे अपने सामने झुकाना है और वो मैं करके रहूंगा।
केतन अपने बेड पर लेट जाता है और अपनी और पल्लवी की पहली मुलाकात याद करता है जो कॉलेज में हुई थी, जिसे केतन की कंपनी फंड करती है। पल्लवी उस कॉलेज के 10 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में एक कॉन्फ्रेंस रखी गई थी, जिसमें बाकी लेक्चरर्स के साथ ही पल्लवी भी एज अ गेस्ट लेक्चरर बुलाई गई थी। केतन उस कॉन्फ्रेंस का चीफ गेस्ट था। पल्लवी ने वहां स्टूडेंट्स को साइकोलॉजी से रिलेटेड बहुत सी बातें बताई, जिससे न केवल वहां मौजूद स्टाफ और स्टूडेंट्स बल्कि केतन भी काफी इंप्रेस हुआ। कॉन्फ्रेंस के बाद पल्लवी को केतन ने अपने केबिन में बुलाया।
आइए miss Pallavi.
पल्लवी केबिन में आती है। आपने मुझे बुलाया?
I am impressed miss Pallavi. आपका लेक्चर इतना जबरदस्त था कि कोई भी उसे बिना सुने नहीं रह सकता।
Thank you so much sir.
मेरे पास आपके लिए एक ऑफर है। मैं चाहता हूं कि आप हमारे कॉलेज को ज्वाइन कर लें और आपकी सैलरी आपकी करंट सैलरी से डबल होगी।
पल्लवी कुछ सोचकर कहती है, पर मैं अपनी करंट जॉब में दो साल के कॉन्ट्रैक्ट से बंधी हूँ। अगर मैंने बीच में जॉब छोड़ दी तो मुझे अपनी सिक्स मंथ्स की सैलरी उन्हें देनी होगी।
आपका कंपनसेशन हमारी कंपनी भर देगी। आप बस रेजिग्नेशन देकर जल्द से जल्द हमारा कॉलेज ज्वाइन कर लीजिए।
I am sorry sir, पर मैं ऐसा नहीं कर सकती।
पर क्यों? अब तो आपका कंपनसेशन भी भरने को रेडी है।
बात सिर्फ कॉम्पनसेशन की नहीं बल्कि एथिक्स की भी है। मैं अगर ऐसे बीच सेशन में जॉब छोड़ूंगी तो उन्हें बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी और स्टूडेंट्स की पढ़ाई पर असर पड़ेगा। सबसे ज़्यादा ज़रूरी अपनी जॉब ऑनेस्टी से करना होता है। अगर मैंने इस वक्त जॉब छोड़ी तो इसका मतलब मैंने अपनी जॉब के साथ गद्दारी की और वो मैं नहीं कर सकती। I am sorry once again. Ketan को पल्लवी की सोच बहुत इंप्रेस करती है, जो कि इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी के आगे नहीं बदली। वह पल्लवी से कहता है,
इट्स ओके, आई अंडरस्टैंड. मैं बस इतना कहना चाहूंगा कि हमारे कॉलेज के दरवाजे आपके लिए हमेशा खुले हैं। आप जब चाहें इस कॉलेज को ज्वाइन कर सकती हैं।
थैंक्स फॉर अंडरस्टैंडिंग, मैं चलती हूँ। उतने से वक्त में ही पल्लवी ने केतन के दिल में अपनी जगह बना ली थी, या यूं कहें खुद में दिलचस्पी पैदा करवा दी थी। तभी से केतन ने पल्लवी का पीछा करना शुरू कर दिया और उसे पल्लवी की जिंदगी के बारे में इतना सब कुछ पता चला। केतन अपने ख्यालों से बाहर आता है और सोचता है,
अब चाहे जो हो जाए, मेरी शादी तुमसे होगी पल्लवी, और उस दिन मेरे दिल को सुकून मिलेगा।
यह सोचकर वह मुस्कुराता है। अगली सुबह पल्लवी तैयार होकर बच्चों को पढ़ा रही थी, तभी बाहर से ढोल की आवाज आने लगती है।
ये कौन है सुबह सुबह? वह उठकर जाने लगती है। उसके पिता आनंद और पारुल और अमन भी बाहर आ जाते हैं। बाहर का नजारा देखकर सब हैरान रह जाते हैं। उनके सामने केतन खड़ा हुआ था और अपने दोस्तों के साथ नाच रहा था और ढोल वाले ढोल बजा रहे थे। कुछ देर ये सब देखने के बाद आनंद बोलता है,
ये सब क्या हो रहा है मेरे घर के सामने?
आनंद की बात सुनकर केतन ढोल वालों को ढोल बंद करने का इशारा करता है। ढोल वाले ढोल रोक देते हैं। केतन मिठाई का डब्बा लेकर आनंद के सामने जाता है और कहता है, उसकी बात सुनकर सब शौक रह जाती हैं। केतन के दिमाग में आखिर चल क्या रहा है? पल्लवी केतन की इस हरकत का जवाब दे पाएगी या कुदरत ने कुछ और ही लिखा है? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए विवाह एक अटूट बंधन कहानी का अगला भाग सिर्फ अपने चैनल love city पर। Thanks for watching.